नमस्कार मित्रों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूग चैनल में आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए कैसा नुश्खा लिक्या हूँ जिसके इस्तमाल से आपके गैस एसीडिटी कप्ज की समस्या खतम हो जाएगी तो दोस्तों वीडियो क कब्ज एसीडिटी की परिषानी आज की डिट में बहुत ही देजी से उबरने लगी है यह बिमारी दोस्तों इस परिषानी के कुछ मुक्य कारण होते हैं सबसे पहला दोस्तों कौफी और चाय का ज्यादा सेवन करना जिसकी वज़े से दोस्तों आपकी बौड़ी सारा पा की समस्या दिरे देरे उबरने लगती है और जब वेग आपकी समस्या होती है तो उसके कारण आपके बवासीर की समस्या भी उत्रण हो सकती है तीसरा कारण होता है हाई ग्लाइसमिक इंडेक्स चीज़ों का सेवन में लेना मतलब कि दोस्तों जो लोग सफेद चावल उनके दोस्तों कब्ज, एसिडिटी और सरीर के अंदर गंदे बैक्ट्रिया होना निश्चित होता है तो दोस्तों आपको बिल्कुल भी घबराने के पुशक्त नहीं है आज की होम रेमेडी बहुती ज़्यता कारेकर बहुती ज़्यता फायदा बनने वाली है दोस्तों इस नुश्के को त्यार करने के लिए सबसे पहले आपको गुनगुना पानी लेना है कुछ इस तरह से और आपको इसके अंदर एक चमच के तकरिवर ले लेनी है हमारी यह सबसे पहला इंग्रिडिन यह यह आपको एक चमच डाल लेना है अब आपको इससे अच्छे परकाश से ला लेना है ये था दोस्तो हमारा मैथी दाना दोस्तो मैथी दाने के अंदर कुछ ऐसी प्रोपरडीस पहर जाते हैं जैसे कि मेगनिसियम, सिलेनियम, जिंक, फाइबर जो कि दोस्तो आपको खाने को पचाता है साथ साथ के मेटाबोलिजम को प्रुकता है आपकी गैस, एसिड़ी और पेट के अंदर की जैने भी गंदी बैक्टिरियों उन्हें मार गिराता है साथ साथ ये दोस्तो आपके डाबिटीस को भी कम करता है तो दोस्तो आपको इसको कैसे सेवन में लेना है वो मैं आपको बताता हूँ दोस्तो आपको इसे पूरी रात यूँ ही छोड़ देना है और सुबह उड़ते ही आपको इसके अंदर ये निवू एड़ करना है हाफ लेमन इसके अंदर एड़ करना है और तुरंथ ही आपको पी लेना है पीने के बाद दोस्तो आपको इसको जो इसके अंदर के दाने हैं वो आपको चवाने हैं पहले आपको पानी पीना है फिर आपको इसके दाने चवाने हैं जो मैती दाने के हैं उसको आपको चवाना है दीरे-दीरे करके इस तरह से आपको क सितना ही उम्मित करता हूँ आपको मारी वीडियो पसंद रोगी वीडियो के लाइक करें कमेंट करें शेयर करें और आपको की फैमिली फ्रेंड से मित्र इस पर रहसाने से जूज रहो उन भाएकों साथ भी वट्सप पे फेस्ट पे शेयर कीजिए धन्यवाद